किसी भी एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है टेस्ट सीरीज को लगाना। जो टेस्ट बुक जो अपने आप में मार्केट लीडर है, जिसकी टेस्ट सीरीज एक करोड़ से भी ज्यादा स्टूडेंट्स लगा चुके हैं, लेकर आया है आपके लिए रेलवे, एसएससी, बैंकिंग और डिफेंस जैसी 200 से ज्यादा एग्जामिनेशन के 12000 से ज्यादा मॉक टेस्ट सिर्फ और सिर्फ दो सौ निन्यानवे रुपए में पूरे एक साल के लिए। और इजी टेन इस रेफरल कोड को यूज करने पर आपको तीस रुपए का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। लिंक दिया है नीचे डिस्क्रिप्शन में।
Welcome to SSC Made Easy. SSC CHSL 2020 examination के पोस्टपोन से रिलेटेड आप सभी को इंपॉर्टेंट अपडेट देनी है। आप यकीन करें या ना करें, देश में कोरोना की स्थिति बहुत ही व्यापक हो चुकी है और बहुत ही विकराल रूप धारण कर चुकी है। हालांकि कुछ पॉलिटिकल पार्टी अपने पॉलिटिकल कैंपेन के लिए अभी भी इलेक्शन कर रही हैं, रैलियां कर रही हैं, लाखों की भीड़ जमा हो रही है, लेकिन वे सभी धर्म के ऊपर ना राजनीति करने वाले, धर्म के नाम पर बिजनेस करने वाले ठेकेदार लोग हैं, उनका हम कुछ नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें देश में कंडक्ट की जाने वाली सारी परीक्षाओं के, तो अभी हाल ही में कुछ मिनटों पहले नोटिफिकेशन आया कि एमजीएनएफ की परीक्षा को भी पोस्टपोन कर दिया गया है अगले महीने तक। यहाँ तक कि जो आ, ये सीबीएसई की क्लास टेन की परीक्षा को कैंसिल कर दिया गया है, क्लास ट्वेल्थ की परीक्षा को भी पोस्टपोन कर दिया है। दिल्ली में भी एयरफोर्स की एग्जामिनेशन को पोस्टपोन कर दिया गया, लगभग लगभग देश की सभी परीक्षाओं को पोस्टपोन कर दिया है। और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात, कल जो न्यूज आई जिसमें ये कह दिया गया है महाराष्ट्र सरकार के द्वारा कि आज रात को आठ बजे से संपूर्ण लॉकडाउन हो जाएगा महाराष्ट्र में। लेकिन वहाँ पर एक जो नोटिफिकेशन निकला था महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा, उसमें एक चीज़ लिखी गई थी कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिनकी ऑनगोइंग एग्जामिनेशन है उनको अलाउ किया जाएगा प्रॉपर एडमिट कार्ड के साथ, और अगर उनके साथ कोई एक एडल्ट है, मतलब कोई ना कोई उनके साथ में होना चाहिए। तो यहाँ पर प्रॉब्लम ये है कि ज़रूरी नहीं कि हर स्टूडेंट्स ये सक्षम हो कि उसके साथ एक एडल्ट, मतलब कोई भी एक व्यक्ति उसको परीक्षा दिलाने जा सके। दूसरी बात, महाराष्ट्र में लॉकडाउन है और महाराष्ट्र में पूरा महाराष्ट्र एक बहुत बड़ा राज्य है, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट है। मान लीजिए कोई लड़का रत्नागिरी का है या औरंगाबाद का है, उसका एग्जामिनेशन सेंटर मुंबई में है, तो वो रत्नागिरी या औरंगाबाद से वो मुंबई जाएगा कैसे? क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन के जितने भी साधन हैं सारे के सारे साधनों को बंद कर दिया गया है। अगर वो पहुंच भी जाता है किसी तरह से तो वो मुंबई में आके रुकेगा कहाँ, क्योंकि होटल वोटल हर सारी चीज़ें बंद हैं। तो ये जो सिचुएशन है, गवर्नमेंट ने तो कह दिया है कि परीक्षा देने जा सकते हैं, लेकिन कैसे जाएगा? हजारों स्टूडेंट्स जो सक्षम नहीं है, जो गरीब है, वो अपनी परीक्षाओं से बहुत सारे स्टूडेंट्स वंचित रह जाएंगे। तो ऐसे में कोर्ट केस भी हो सकता है कल। तो यहाँ पर सरकार को समझना चाहिए, अगर लॉकडाउन किया गया है तो हर अमीर गरीब, हर सोसाइटी के हर बच्चे को हित में रखकर डिसीजन लेना चाहिए और यहाँ पर एसएससी का ये कर्तव्य बनता है कि वो ऑन गोइंग जो SSC CHSL 2020 examination है इसको पोस्टपोन कर दे और इसके काफ़ी ज़्यादा हाई चांसेस भी हैं। आज क्योंकि कल से लॉकडाउन हो, आज रात से लॉकडाउन होना है, कल एसएससी की एग्जामिनेशन, तो ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लगता है कि आज चांसेस हैं कि SSC CHSL 2020 examination के पोस्टपोन का नोटिफिकेशन आ सकता है। और दूसरी प्रॉब्लम यह है कि अगर मान लीजिए एसएससी ने एग्जामिनेशन को पोस्टपोन कर दिया और कई सारे छात्रों के मन में डर डर है कि एसएससी इतनी घटिया ऑर्गेनाइजेशन है, आप सभी को पता है कि अगर इसने एक बार परीक्षा पोस्टपोन कर दी तो छः महीने एक साल तक ये परीक्षा लेनी लेती नहीं है और हमें अलग से ट्विटर कैंपेन चलाना पड़ता है कि एसएससी को याद दिलाना पड़ता है कि एसएससी तुम्हें परीक्षा लेना है। तो स्टूडेंट्स के मन में यहाँ पर यह भी डर है कि अगर परीक्षा को पोस्टपोन कर दिया जा रहा है तो एसएससी अगले छः महीने या एक साल तक परीक्षा ही नहीं लेगी और इतने में कितने बच्चों की एज लिमिट चली जाएगी, एक अटेम्प्ट हमारा खा जाएगी। तो यहाँ पर घटिया ऑर्गेनाइजेशन है, इसका तो हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन जो करंट सिचुएशन है कोविड नाइन्टीन की, जहाँ तक मुझे लगता है कि ये एग्जामिनेशन पूरी कंडक्ट नहीं कराई जाएगी, बीच में ही कैंसिल होगी। और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे जहाँ तक उम्मीद है, क्योंकि कल महाराष्ट्र में लॉकडाउन है, तो आज नोटिफिकेशन आने के इसके पूरे पूरे चांसेस हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।